हाई गाईज आज मैं आपको सुपर वेट लॉज डाल रेसिपी दिखाने वाली हूँ इस दाल को बनाने के लिए मैंने एक कब दाल प्रेशर कुकर में लिया है दाल को अच्छे सी धोलें जैसा दिखाया है वैसे ही बनाएं लास्ट में तड़का नहीं लगाना है ये दाल ओइल फ्री बनेगी इसलिए दाल के साथ पांच से छे चॉप्ट लहसुन एक हरी मिर्च और एक कटा हुआ टमाटर डाल दें कुकर में आप एक से सवा लिटर पानी और एक टी स्पून हिमालन पेंक सॉल्ट दालें फिर आधा टी स्पून हल्दी पाउडर आधा टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टी स्पून धनिया पाउडर डालें अब धकन लगाएं और दो सीटी दें मैंने वंडर शेफ का प्रेशर कूकर यूज किया है और इसका रिव्यू आप मेरे चानल विकी में देख सकते हैं वीडियो का लिंक और खरीदने का लिंक डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में है इस दाल में बहुत सारा प्रोटीन और फाइबर है इसमें फैट और कैलोरीज कम है 28 गराम दाल में 7 गराम प्रोटीन है जिदना की एक पॉल्ल अंडे में होता है यह असानी से डाइजिस्ट हो जाती है और इसका फाइबर पेट काफी टाइम तक भना रगता है इसलिए यह दाल उनके लिए बहुत अच्छी है जो वजन कम करना चाहते है दो सीटियों के बाद यह दाल तयार है नमक स्वाद अनुसा डाले और एक से दो गाजर के साथ लंच एंजॉई करें गाजर इसलिए क्योंकि इनमें क्यालरीज कम है और इसके न्यूट्रिंस वजन कम करते हैं इस ओइल फ्री दाल को अपनी डाइट का हिस्सा बनाएं और एक हफ़ते में तीन किलो तक का वजन कम कर पाएं बबाए